Hello everyone, welcome to my channel. तो आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ ये वाला makeup लुक शेयर करने वाली हूँ, जिसको मैंने बहुत ही इजीली क्रिएट किया है फॉर नाइट टाइम। आप इसको किसी भी तरह के, के डेट पे कैरी कर सकते हैं, अपनी इवनिंग पार्टीज़ में, डिनर्स में कैरी कर सकते हैं। किसी भी अटायर के साथ ये वाला makeup लुक बहुत ही अच्छा लगेगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा Instagram हैंडल है fem style two one two. So let's begin the video.
So starting with skin care routine, सबसे पहले मैं अपने फेस पे अप्लाई कर रही हूँ Dermdoc का टोनर। तो मुझे पर्सनली टोनर्स बेहद पसंद है। मैं समर्स एंड विंटर्स दोनों टाइम पे टोनर्स अप्लाई करना प्रेफर करती हूँ। कई बार you know summer season में मैं, मैं बाकी सारे स्टेप्स को ज़रूर you know skip कर देती हूँ, बट टोनर्स हमेशा ही मेरे लिए एक असेंशियल प्रोडक्ट रहता है। नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ Dermdoc का सेरम। तो again this is a very nice serum. Winters में आपको अपने फेस को बहुत अच्छी तरह से मॉइस्चराइज करना चाहिए। ट्रस्ट मी, आपको एक बहुत ही अच्छा हेल्दी ग्लोई स्किन मिल जाता है। तो अच्छी तरह से इसको अपने फेस पे अप्लाई करने के बाद लास्टली मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ Dermdoc का क्रीम। तो अगेन ये बहुत ही अच्छा क्रीम है, इसको आप डे एंड नाइट दोनों टाइम पे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आप डेफिनेटली इन सारे प्रोडक्ट्स को ट्राई कर सकते हैं, आपको बेहद पसंद आएगा इसका रिजल्ट। तो इसके साथ ही मेरा जो स्किन केयर रूटीन है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो जाता है। मैं हमेशा ही बिफोर makeup और after makeup skin care routine definitely follow करती हूँ। लास्टली मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ अपने लिप्स पे निविया का lip balm just to moisturise my lips. जब तक मैं अपना makeup पूरा कंप्लीट करूँगी तब तक मेरी लिप्स अच्छी तरह से मॉइस्चराइज हो जाएगी, फिर लिपस्टिक अप्लाई करना काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाए हो जाएगा। यहाँ पे मैं makeup में सबसे पहले अप्लाई कर रही हूँ एस क्यू का primer oil. So again this is a very good product for dry skin people. अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप इसको विंटर्स में ट्राई कर सकते हैं, but definitely this product is not at all for summer season, क्योंकि ये इसका जो फॉर्मूला है दिस इज़ ऑयली, तो आप इसको समर्स में अप्लाई नहीं कर पाएंगे। उसके बाद मैं यहाँ पे स्विस ब्यूटी का कंसीलर पैलेट में से ये लाइट ऑरेंज सा शेड पिक करके अपने जितने भी डार्कनेस है उसको कैंसिल आउट कर रही हूँ। तो अगर आपके पास इस तरह का प्रोडक्ट अवेलेबल है तो आप अपने डार्कनेस को हाइड कर सकते हैं, otherwise this is not at all a necessary process. आप जो है कंसीलर की हेल्प से भी अपने फेस को ब्राइटन अप कर सकते हैं। नेक्स्ट मैं यहाँ पे एल ए कलर्स का लिक्विड हाइलाइटर अपने फेस पे अप्लाई कर रही हूँ, सो that मुझे एक शीन सा ग्लोई सा makeup बेस मिल जाए और काफ़ी अच्छा लगता है इस तरह का makeup लुक जब आप क्रिएट कर रहे हैं तो आपका फेस जो है वो ग्लोई लगता है, तो बहुत ही अच्छा लगता है। फिर मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ purplle का फाउंडेशन, इसमें मेरा शेड है शेड नंबर थ्री। तो ये जो makeup लुक है आप इसको किसी भी ओकेजन पे कैरी कर सकते हैं, किसी भी अटायर के साथ वेयर कर सकते हैं और ये जो है बहुत ही अच्छा Bold makeup लुक है। इवनिंग टाइम इवनिंग टाइम पे आप इसको कैरी कीजिए। इवन आप अगर आप वैलेंटाइन के टाइम पे डेट्स पे जा रहे हैं तो आप इसको अप्लाई कर लीजिए। ट्रस्ट मी आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो अच्छी तरह से मैंने फेस पे अपने you know foundation को ब्लेंड कर लिया है। थोड़ा सा टाइम टेकिंग प्रोसेस डेफिनेटली है, बट अगर आप इसको अच्छी तरह से करते हैं तो रिज़ल्ट आपको बहुत ही अच्छा मिलेगा। नेक्स्ट मैं कंसीलर के लिए यहाँ पे अगेन स्विस ब्यूटी का पैलेट में से ये दो शेड्स को पिक कर रही हूँ, क्योंकि एक शेड काफ़ी ज़्यादा लाइट है और एक शेड थोड़ी सी डार्क है, तो मैं दोनों को मिक्स करके एक परफेक्ट कंसीलर शेड बना लूँगी। और जहाँ कहीं पे भी मुझे डार्कनेस के इश्यूज़ है वहाँ पे इसको अप्लाई करके बहुत ही अच्छी तरह से ब्लेंड करेंगे। तो आप भी जो है टाइम टेकिंग प्रोसेस है, बट इसको टाइम दीजिए, अच्छी तरह से ब्लेंड कीजिए। उसके बाद आपको जो है बिल्कुल भी आपका makeup केकी और चौकी नहीं लगेगा। तो इसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी पाउडर। तो powder is not at all necessary, अगर आपकी ड्राई स्किन है तो बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, बट क्योंकि कंसीलर को थोड़ा सा मुझे सेट करना है ताकि कोई भी लाइंस you know आगे चल के ना बने कुछ कुछ टाइम के बाद, तो मैंने इसको सेट कर लिया है। बट अगर आपकी बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन है then do not apply any kind of powdery product. और अगर आपकी ऑयली स्किन है तो डेफिनेटली आप पाउडर्स अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने अपने फेस के makeup को सेट करने के लिए यूज़ किया है ब्लू हेवन का makeup फिक्सर। तो अच्छी तरह से इसको स्प्रे करके मैं थोड़ा सा ड्राई आउट करूँगी, उसके बाद एक ब्लेंडर की हेल्प से इसको ब्लेंड आउट कर दूँगी सो that कहीं पे भी किसी भी तरह के पैचेस ना हो। इसके साथ ही मेरा जो makeup बेस है वो ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। उसके बाद मैं यहाँ पे अपने आईब्रोज़ के लिए ये लाइट ग्रे सा शेड पिक कर रही हूँ मेरे एच आर के आई शेडो पैलेट में से और अपने आईब्रोज़ को फिल इन करूँगी। तो अगर आपके पास कोई भी आईब्रो के लिए सेपरेट प्रोडक्ट नहीं है देन डोंट वरी, आप इस तरह के कोई भी you know eye shadows को एज अ फिलर यूज़ कर सकते हैं और अच्छी तरह से अपना आईब्रो स्पेस को अप्लाई कर लीजिए। ट्रस्ट मी बहुत ही अच्छा लगेगा। और उसके बाद मैंने कंसीलर की हेल्प से अपने आईब्रोज़ को थोड़ा सा क्लीन कर लिया है, थोड़ा सा अच्छा लुक प्रोवाइड करने के लिए। बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस आपको देख, देखने को मिलेगा अगर आप इस वाले प्रोसेस को फॉलो करते हैं तो। तो इसके साथ ही मेरा जो आईब्रो है वो कंप्लीट है। फिर मैंने सेम लाइट ग्रे शेड को पिक करके अपने क्रीज स्पेस को अप्लाई किया है, लाइटली इसको बिल्ड करूँगी। ये वाला जो पैलेट है काफ़ी ज़्यादा पिगमेंटेड है, इसको मैंने जस्ट टू फिफ्टी रुपीज़ का परचेज़ किया था। इसका मैंने सेपरेट वीडियो भी आप लोगों के साथ शेयर किया हुआ है। तो इस तरह से अच्छी तरह से इसको ब्लेंड करने के बाद मैंने इस ब्लैक शेड को पिक करके अपने आउटर और इनर कॉर्नर पे थोड़ा थोड़ा सा प्लेस करके अपने ग्रे शेड के साथ इसको ब्लेंड आउट कर दिया है। ये जो है थोड़ा सा you know bold makeup look होगा डेफिनेटली, बट बिल्कुल भी you know over powering नहीं होगा। तो आप इस तरह के makeup लुक्स को इजीली कैरी कर सकते हैं। उसके बाद मैंने कंसीलर की हेल्प हेल्प से अपने you know middle of my eyes पे इसको अप्लाई करके एक halo kind of look provide करने की कोशिश की है।
तो इस तरह से मैंने एक you know halo आई के लिए थोड़ा सा कंसीलर अप्लाई करके क्रीज ड्रॉ कर लिया है मिडिल में। उसके बाद मैंने इस गोल्डन शेड को पिक करके अपने क्रीज स्पेस को अप्लाई किया है। आप चाहें तो यहाँ पे कोई भी डिफरेंट कलर के ग्लिटर शैडो अप्लाई कर सकते हैं, बट मुझे पर्सनली इसका कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा लगता है। प्लस ये आप किसी भी अटायर पे वेयर करके जा सकते हैं। उसके बाद मैंने इसको थोड़ा सा टॉपअप करने के लिए यहाँ पे ब्लू हेवन का लिक्विड ग्लिटर यूज़ किया है। Again this is a very nice product. अगर आपको थोड़ा सा भी ग्लिटरी लुक चाहिए तो आप इस तरह के प्रोडक्ट्स यूज़ कर सकते हैं, बट अगर आपको सटल आई शेडो लुक चाहिए तो आप एज इट इज़ ही उसको छोड़ सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने फिर यूज़ किया है लैक्मे का insta liner. Again this is a very good liner in an affordable range. तो इसको मैंने काफ़ी टाइम से यूज़ किया हुआ है और ट्रस्ट मी बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। अगर आपको एक अच्छा लाइनर में इन्वेस्ट करना है जो कि अफोर्डेबल भी हो, then go for this liner without wasting your time, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा है। उसके बाद मैंने काजल अप्लाई किया है स्टेक वर्की का। पहले मैंने वाइट काजल अप्लाई किया था जो कि मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था, तो मैंने यहाँ पे ब्लैक काज, काजल अप्लाई करके सेम ग्रे शेड को एक ब्रश की हेल्प से अच्छी तरह से ब्लेंड आउट कर दिया है अपने काजल के साथ, सो that एक अच्छा सा स्मजी वाला लुक मुझे मिल जाए। उसके बाद मैंने यहाँ पे मेबलिन का मस्करा अप्लाई किया है और आप चाहें तो फॉल्सीज भी अप्लाई कर सकते हैं, that's totally your call. But मैंने यहाँ पे फॉल्सीज अप्लाई की है क्योंकि कैमरा पे बहुत ज़्यादा लैशेस विजिबल नहीं होते, बट रियल लाइफ में आप डेफिनेटली लैशेस को स्किप कर सकते हैं और कोई भी अच्छी मस्करा अप्लाई कर लीजिए, आपके लैशेस ऐसे ही विजिबल हो जाएंगे। फिर मैंने यहाँ पे NY bae का पैलेट यूज़ किया है, फेस पैलेट। इसमें से मैंने ये ब्राउन शेड को पिक करके अपने फेस की कॉन्टोरिंग की है। तो मैंने यहाँ पे कोशिश की है कि मैक्सिमम मैं क्रेम प्रोडक्ट्स यूज़ करूँ क्योंकि मेरी ड्राई स्किन है और क्रेम प्रोडक्ट्स को यूज़ करने से फेस पे एक अलग ही तरह की ग्लो आती है। पाउडर यूज़ करने के बाद फेस काफ़ी ज़्यादा मैटिफाई हो जाता है एंड जिनकी ड्राई स्किन होती है उनका फेस बहुत ज़्यादा डल लगने लगता है। इस वजह से मैं विंटर्स में प्रेफर करती हूँ कि मैं क्रेमी प्रोडक्ट्स ज़्यादा यूज़ करूँ। तो फेस को अच्छी तरह से ब्लेंड, मतलब लाइक मैंने कॉन्टोर को अच्छी तरह से फेस पे ब्लेंड आउट कर दिया है। आप चाहें तो यहाँ पे थोड़ा सा you know bronzer भी अप्लाई कर सकते हैं इसको एक अच्छा सा अच्छा सा लुक देने के लिए। बट मुझे बेस थोड़ा सा लाइट रखना था क्योंकि ऑलरेडी मैंने आइज़ को काफ़ी ज़्यादा डार्क रखा है एंड अभी मैं Bold lipstick भी यूज़ करूँगी। नेक्स्ट मैं यहाँ पे अपने ब्लश के लिए यूज़ कर रही हूँ एस एस क्यू का लिप पेंसिल। इसमें मेरा शेड है shade number three. This is a very nice you know peachy brownie kind of shade. इसको मैंने अपने चीक्स पे अप्लाई किया है। तो ये बहुत ही अच्छी तरह से एज अ ब्लश अप्लाई होती है। फिर मैंने हाइलाइटर के लिए यहाँ पे मेबलिन का हाइलाइटर यूज़ किया है। और अगर आप चाहते हैं कि आपकी ब्लश जो है वो ज़्यादा long lasting रहे तो आप ट्राई कीजिए एक बार लिपस्टिक या, या फिर कोई भी क्रीमी प्रोडक्ट, वो पाउडर से ज़्यादा आपके you know face पे लास्ट करेगी। तो इस वजह से मुझे पर्सनली ज़्यादा अच्छा क्रीमी प्रोडक्ट्स ही लगता है अप्लाई करना।
तो फेस को की मैंने अच्छी तरह से हाईलाइटिंग कर ली है जहाँ कहीं पे भी ज़रूरत है। फिर मैंने एक स्विस ब्यूटी का लिप लाइनर यूज़ किया है अपने लिप्स को आउटलाइन करने के लिए। इसका मेरे पास पूरा सेट है। फिर मैंने यहाँ पे NY bae की लिपस्टिक यूज़ की इन द शेड ट्वेल्व. काफ़ी अच्छा you know maroon shade है जो कि इस लुक के साथ जा रहा था। आप चाहें तो यहाँ पे न्यूड शेड भी अप्लाई कर सकते हैं अगर आपको सिर्फ अपने आईज़ को हाईलाइट करना है तो। उसके बाद थोड़ा सा इसको you know intensify करने के लिए मैंने यहाँ पे NY bae की liquid lipstick यूज़ की है। इसका शेड मुझे अभी फ़िलहाल याद नहीं आ रहा। तो इससे क्या हो जाता है कि मेरा जो लिपस्टिक है वो ज़्यादा अच्छी तरह से सेट हो जाएगा, थोड़ा long lasting हो जाएगा एंड पिगमेंटेशन भी ज़्यादा अच्छी आएगी।
I hope कि वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। तो ये आज के लिए बस इतना ही। अब मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.